नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है exam tour चैनल में। अभी हम लोग उपस्थित है स्टैटिक जीएस के साथ। सेट नंबर नाइन चल रहा है। स्टैटिक जीएस किसी भी एग्जाम के लिए यदि आप जनरल तैयारी का तैयार तैयारी करते हैं, कंपटीशन की तैयारी करते हैं, तो आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। Group D हो, NTPC हो या NTPC फेज टू हो या कोई भी एग्ज़ाम हो, पीसीएस हो या कोई एग्ज़ाम हो, उसमें ये आपका एक से दो नंबर या दो से चार नंबर तक प्रश्न पूछे जाते हैं। इसलिए इसको आप डेली देखें। यदि आप इस चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कमेंट जरूर करें। यदि आपको टोटल वीडियो देखना है स्टैटिक जीएस का तो प्लेलिस्ट में जाकर आप सब वीडियो देख सकते हैं। ये जो प्लेटफॉर्म के द्वारा बुक निकाला गया और Rukmini prakashan के द्वारा, उसी का ये सेट नंबर नाइन चल रहा है, वॉल्यूम वन का। चलिए, डी दिवस वह दिन है जब, इसका आंसर होगा मित्र सेनाएं नरवंडी में उतरी थी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, गुंडीचा बंधु का संबंध किस रा-, राज्य घराने से है? चलिए आंसर कीजिए, तो इसका हो जाएगा डगरी राजघराना। गरीबों का वास्तुकार किसे कहा जाता है? चलिए आंसर कीजिए तीन नंबर का, तो ये लॉरी बेकर को गरीबों का वास्तुकार कहा जाता है। चार नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में पटधकन स्मारक स्थित है? चलिए आंसर कीजिए चार नंबर प्रश्न का, तो ये कर्नाटक में हो जाएगा। अधिकतम, अधिकतम ऊंचाई वाला असैनिक विमानपत्तन है कौन है? पाँच नंबर प्रश्न का, तो चीन में। नेक्स्ट प्रश्न है, सारस कहाँ का राज्य पक्षी है? चलिए आंसर कीजिए छह नंबर प्रश्न का, तो ये उत्तर प्रदेश का है। नेक्स्ट प्रश्न है सात नंबर, नाइचो किस देश की गुप्तचर संस्था है? चलिए नाइचो को बताना है, तो ये जापान की हो जाएगी। नेक्स्ट प्रश्न है आठ नंबर, कौन सुमेलित नहीं है ये बताना है आठ नंबर प्रश्न का, तो वार एंड पीस सुमेलित नहीं है, बाकी सब सुमेलित है। बी नंबर इसका आंसर होगा। नाइन नंबर प्रश्न है, दे रहा है निम्न में कौन सा एक कथन असत्य है? चलिए बताना है नौ नंबर प्रश्न को, तो ये उपयुक्त में से कोई असत्य नहीं है, यानी सभी सही है। भारतीय पर्यटन निगम की स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी। भारत के औद्योगिक वित्त निगम की स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में हुई थी। भारतीय जीवन बीमा निगम का राष्ट्रीयकरण सन उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था, यानी सभी सही है, गलत कुछ नहीं है। चलिए दस नंबर प्रश्न देखते हैं। दस नंबर प्रश्न है, चंद्र वर्ष सौर वर्ष से कितना कम होता है? चलिए दस नंबर प्रश्न का आंसर कीजिए, तो ये हो जाएगा ग्यारह दिन कम होता है। ग्यारह नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस नगर में लिंगराज मंदिर है? चलिए ग्यारह नंबर प्रश्न का आंसर करें आप लोग, तो ये भुवनेश्वर में है।
नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, बारह नंबर प्रश्न। बारह नंबर प्रश्न है, सुमेलित करना है, ठीक है। बारह नंबर प्रश्न में सुमेलित करना है, अर्जुन पुरस्कार, ऑस्कर पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, पुलित्जर पुरस्कार, इसी को आप लोगों को सुमेलित करना है। तो ये हो जाएगा अर्जुन पुरस्कार खिलाड़ी के सॉरी प्रशिक्षण के लिए दिया जाता है, ठीक है, खिलाड़ी को मिलेगा। ऑस्कर पुरस्कार जो है सिनेमा घरों को मिलेगा। द्रोणाचार्य पुरस्कार जो होता है प्रशिक्षण के लिए मिलता है। पुलित्जर पुरस्कार ये पत्रकारिता, यानी कि बी नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए तेरह नंबर देखते हैं। तेरह नंबर है ऑरेंज क्रांति रिवोल्यूशन निम्नलिखित में से किस एक से संबंधित है, किस जगह से संबंधित है ये बताना है। तेरह नंबर प्रश्न है आपका, तो यूक्रेन से संबंधित है। डब्ल्यू एल एल का अर्थ क्या है आपको बताना है। चौदह नंबर में डब्ल्यू एल एल का अर्थ क्या है, तो वायर इन लोकल लूप। चलिए पंद्रह में देखेंगे, प्रश्न दे रहा है एक नंबर में, भारतीय भाषाओं में पंजीकृत समाचार पत्रों की संख्या सर्वाधिक हिंदी भाषा का है। समाचार पत्रों के सर्वाधिक पंजीकरण वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। चलिए आंसर कीजिए पंद्रह नंबर प्रश्न का, तो ये हो जाएगा एक और दो दोनों सही है। चलिए सोलह नंबर प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है सोलह नंबर में, विश्व विरासत स्थल बेसिलिका ऑफ बोम जीसस किस राज्य में स्थित है? चलिए आंसर कीजिए सोलह नंबर प्रश्न का, तो ये गोवा में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है, नोट्रे डेम कैथेड्रल कहाँ है? चलिए सत्रह नंबर प्रश्न का आंसर कीजिए, तो ये पेरिस में है। नेक्स्ट प्रश्न है अठारह, निम्नलिखित में से कौन आर आरबीआई का कार्य नहीं है? चलिए उन्नीस नंबर अठारह नंबर प्रश्न का आंसर कीजिए। सेट नंबर नौ चल रहा है, तो ये आपका कृषि विकास के लिए किसानों को सीधे धन आवंटन करना, ये आरबीआई का काम नहीं है। उन्नीस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, चंद्रमा की सतह पर चलने वाला प्रथम मानव चालित वाहन था। उन्नीस नंबर का आंसर कीजिए, तो ये हो जाएगा लूना रोवर। यूनेस्को वैश्विक विरासत स्थल खजुराहो कहाँ पर स्थित है? चलिए आंसर कीजिए बीस नंबर प्रश्न का, तो ये मध्य प्रदेश में स्थित है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें। धन्यवाद।